आज बीए के स्टूडेंट के रिजल्ट को लेकर, एंट्रेंस एग्जाम के रिजल्ट को लेकर, कट ऑफ को लेकर, मेन कैंपस से रिलेटेड और हॉस्टल से लेकर सारी जानकारी आज इस वीडियो में दिया जाएगा। और आपका रिजल्ट कितनी टाइम आने वाला है और रिजल्ट को कैसे चेक कर किया जाए और आपकी कट ऑफ क्या हो सकती है और आपको मेन कैंपस या हॉस्टल मिल सकता है, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में कम समय में दिया जाएगा। ऑफिशियल और रियल अपडेट मिलने के बाद ही आपको इन्फॉर्म किया जाता है। जैसा कि अभी जो है हमारा जो है यू से जो है मेन कैंपस में किया गया मेल जो है रिप्लाई आया है, उसमें क्या रिस्पॉन्स आया चलिए आपको बताते हैं। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में प्रवेश समिति के निदेशक प्रोफेसर I R Siddiqui ने बताया कि आज जो है आज शाम के जो है यू जी ए टी के अंतर्गत समान बी ए के पहले सबसे पहले जो है आपके बी ए के समस्त कोर्सेज के जो है रिजल्ट जो है डिक्लेयर किए जाएंगे। बी ए के बी ए के बाद जो है बी एफ ए जो है और बी पी ए का रिजल्ट जो है डिक्लेयर किया जाएगा। आज शाम को नहीं आता है रिजल्ट किसी भी कारण बस तो आपका रिजल्ट कल जो है डिक्लेयर कर दिया जाएगा। हंड्रेड परसेंट रियल और ऑफिशियल अपडेट है। और आप अपना रिजल्ट को कैसे चेक कर सकते हैं चलिए आपको जानकारी दी जाती है। और आपकी कट ऑफ क्या हो सकती है, आपके कितने मार्क्स पे मेन कैंपस मिल सकता है और हॉस्टल मिल सकता है, सारी अपने फ़ोन में कोई भी क्रोम ब्राउजर ओपन करना, सिंपली आपको आसान सी ट्रिक बताया जाएगा जिसके कारण आप जो है बहुत ही कम समय में अपना रिजल्ट खुद ही देख सकते हैं।
से पहले आप जानकारी मिलेगी।
सबसे पहले कोई भी क्रोम ब्राउजर अपने फ़ोन में खोलना, वहाँ पे डालना सरकारी रिजल्ट। डालने के बाद सिंपली ओपन कर देना। फर्स्ट वाले ऑप्शन पर यहाँ क्लिक करना सरकारी रिजल्ट पे, थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना। यहाँ आने के बाद देखिए फर्स्ट वाला ऑप्शन रेड में देखो रिजल्ट लिखा है, इसमें सेकंड ऑप्शन देखिए Allahabad university entrance exam result, इस पर क्लिक करिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स थोड़ा नीचे आ जाइएगा स्क्रॉल डाउन करके। यहाँ देखिए डाउनलोड रिजल्ट के बगल क्लिक here है, तो क्लिक here पर क्लिक करना सिंपली। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए किन किन स्टूडेंट का रिजल्ट आ चुका है, जैसा कि BSc bio, BSc math, BSc जो है बीएससी के लगभग समस्त सेमेस्टरों का जो है रिजल्ट आ चुका है और बीकॉम का भी रिजल्ट आ चुका है और बीए का रिजल्ट आज शाम को या किसी भी कारणवश लेट होता है तो आपका रिजल्ट कल जो है हंड्रेड परसेंट डिक्लेयर हो जाएगा। अपना रिजल्ट कैसे देखना है, यहाँ पे सिलेक्ट एप्लीकेशन फॉर्म पे जाना है, यहाँ से अपना यू जी ए टी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ से प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने के बाद अपना यहाँ पे बीए वाला ऑप्शन चूज कर लेना है। बीए वाला ऑप्शन चूज करने के बाद यहाँ क्लिक here to get पे क्लिक कर देना है। यहाँ करने के बाद बहुत स्टूडेंट का सवाल होता है कि पिन क्या हो सकता है, तो पिन यहाँ देखिए नीचे लिखा गया है one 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 four बार वन आए, वही आपका जो है पिन है। यहाँ पे स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करिएगा, यहाँ अपना रोल नंबर डालिएगा, पासवर्ड डालिएगा। यहाँ पिन जो आपको दिखाया गया था वन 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 चार बार करने के बाद लॉगिन कर देना, आपका सिंपली रिजल्ट ओपन हो जाएगा। अपना रिजल्ट जैसे ही आता है सभी लोग रिजल्ट कमेंट सेक्शन में कमेंट कर वहाँ से पूछ सकते हैं क्या होता है, आपको इन्फॉर्मेशन वहाँ दे दिया जाएगा।
हॉस्टल मिल सकता में।
और पल पल की जो भी कट ऑफ आती रहती है आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, ताकि ताकि जितने भी हमारे छोटे भाई बहन हैं वो लोग जो है काफ़ी लोग बहुत दूर से हैं तो उनका जो है टाइम वेस्ट होगा, यहाँ आने के बाद उनका उतने मार्क्स ना रहा और मेन कैंपस ना मिला तो उनको जो है प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए उनको सही समय पे इन्फॉर्मेशन दे दिया जाएगा और उतने मार्क्स की कट ऑफ आया है तो आप वो नेक्स्ट डे आकर 10 से 4 के बीच अपनी काउंसलिंग जो है अपना एडमिशन ले सकेंगे, जिससे उनको प्रॉब्लम ना हो, सही इन्फॉर्मेशन मिल सके और वो अपना कार्य स्टडी लाइन पे जो है सही समय पे कर सकें। और उनको अगर सभी लोग अपना हॉस्टल तो सभी स्टूडेंट चूज ही किए होंगे, जिनको मेन कैंपस या रिलेटेड उससे कॉलेज मिलता है तो उनको भी बताया जाएगा कि इन स्टूडेंट को हॉस्टल मिल सकता है। सारी इन्फॉर्मेशन जो है कमेंट सेक्शन में अपने मार्क्स को शेयर करना, वहाँ से इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। आपके मार्क्स के कट ऑफ पे डिपेंड करता है कि आपको हॉस्टल मिलेगा कि नहीं मिलेगा। जैसे कि बीएससी में जो है 218 मार्क्स जो है जिया ओझा का जो है टॉपर रहा है और 230 बीकॉम में जो है आस्था जो है आस्था का जो है रहा है टॉप रैंक पे जो है, तो सबसे हाईएस्ट बीकॉम में 230 मार्क्स गया है टॉपर पे, और जो है बीएससी में जो है 218 गया है। तो बीए का भी ऐसे कुछ स्कोरिंग होने वाला है। तो आपका जो है मुझे लग रहा है कि आपका जो है जिसका भी जैसे जर्नल में 180 एबव जितने भी स्टूडेंट का आता है उनका तो 100% मेन कैंपस मिलेगा ही। ओबीसी का 160 है या 150 प्लस में रहना चाहिए। और जो है फर्स्ट कट ऑफ की बात कर रहा हूँ, और एस सी एस टी वालों का वो उसी से 20 माइनस होने पे जो है उनको मेन कैंपस मिल सकेगा। फर्स्ट कट ऑफ की बात कर रहा हूँ, जैसे सीट खाली हो रही है तो सेकंड कट ऑफ जो आएगी उसी में टेन टेन मार्क्स घटा के जो है आपके कट ऑफ डिक्लेयर किए जाएंगे। और थर्ड कट ऑफ अगर सीटें खाली है मेन कैंपस में तो थर्ड कट ऑफ जो आएगी वहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट को मौका मिल सकता है। यदि वहाँ से भी छूट रहे हैं स्टूडेंट तो उनको यूनिवर्सिटी से रिलेटेड अफिलिएटेड कॉलेज में जो है एडमिशन दिया जाएगा, जहाँ पे आपको यही मेन कैंपस की जो है रिजल्ट भी मिलेगी, सारा प्रोसेस होगा, सब कुछ यही जो है बेनिफिट मिलने वाला है इससे रिलेटेड कॉलेज में। तो आपको डरने की बिल्कुल कोई बात नहीं है, आपको allahabad university में लगभग एडमिशन मिल ही जाएगा। जो लोग 100 प्लस मार्क्स पाते हैं उनको जो है लगभग allahabad university मेन कैंपस में नहीं मिलता है, तो उससे रिलेटेड कॉलेज में एडमिशन मिल ही जाएगा। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप बेझिझक कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर पूछ सकते हैं। धन्यवाद, थैंक यू सो मच। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा ताकि उनकी भी हेल्प हो सके, ताकि वो सही दिशा में जा सकें और अपना काम सही समय पे कर सकें।
आज ही सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को ताकि आप जो है बीए के समस्त प्रीवियस ईयर पेपर को प्राप्त कर अपने एग्जाम को टॉप कर सकें। Thank you so much, God bless you.